नमस्कार मैं भारती जाओ और आप देख रहे हैं फाक्टेंड़ाइ स्पोर्स भारत और पाकिस्तान के बीच वोल्ड कप मैच से पहले एमदाबाद के नरींद मोधी स्टेडियम में रंगारंग कारिकरम होना था जिसमें बॉल्ड के स्टार परफॉर्मेंस करने वाले थे लेकिन इस मैच के ब्रॉडकास स्टार स्पोर्स ने बताया कि इस सेरमेनी के प्रसारन चैनल पर नहीं किया गया ट्वेट में बताया गया थे कि यह सिर्फ स्टेडियम में मौजूद फैन्स के लिए है इसका ब्रॉडकास नहीं होगा इस सेरमेनी में अरजीत सिंग, शंकर महादेवन और सुकविंदर सिंग, श्रधा कपूर और सुनीदी चोहान ने परफॉर्म किये है इसके एक बज़ा यह हो सकती है कि स्टार स्पोर्स के पास हो सकता है कि इस सेरमेनी की ब्रॉडकास के राइट्स ना हो यह सेरमेनी आख़डी समय पर प्लैन की गई जिसके चलते हो सकता है कि अनुबंद संबंधी कोई काम पूरा ना हो सका हो और स्टार स्पोर्स राइट्स हासिल ना कर सका हो भारत और पाकिस्तान के मैच پर पूरे वल्ड भट की नज़रे होती है ऐसे में इस सेरिमेणी पर भी लोगों की नज़रे थी वह भी इस रंगारंकारेक्रम को देखना चाहते थे लेकिन स्टार स्पोर्स के इस एलान के बाद इन करोरों लोगों को अपनी राशा हुई है क्योंकि वह मैच से पहले अपने स्टार्स को परफॉर्म करते नहीं देख पाई भारत और पाकिस्तान के मैच पर पूरे वल्ट भड की नजरे होती है एसे में इस सेरिमेनी पर भी लोगों की नजरे थी वो अभी इस रंका-रंकारेकरम को देखना चाहते थे लेकिन स्टार स्पोर्स के इस एलान के बाद इन करोरों लोगों को अपनी राशा होगी क्योंकि वह मैच से पहले अपने स्टार्स को परफॉर्म करते नहीं देख पाई इस वर्ल्ट कप की ओपनिंग सेरेमेनी नहीं हुई थी और यह सेरेमेनी एक दर्द से उसकी भरपाई के तौर पर देखी जा रही थी हर बड़े टुनामेंट से पहले ओपनिंग सेरेमेनी होती है लेकिन इस वर्ल्ट कप में ऐसा नहीं हुआ था और भी स्पोर्स से जोड़ी अपडेट के लिए देख तरीए फैक्ट इंडिया स्पोर्स